जम्मू से ज़्यादा कश्मीर की आबादी है। अवाम अगर कहीं नाराज़ है तो ये एक बहुत बड़ा इशू है। जम्मू से ज़्यादा कश्मीर की आबादी है, अगर वहाँ आबादी के हिसाब से सीटें और बढ़ जाती हैं तो बढ़ानी चाहिए।
हर पॉलिटिकल पार्टी के साथ साथ आम जनता डिलिमिटेशन कमीशन की रिपोर्ट का वेट कर रही थी कि आखिरकार इस बार क्या निकल के कुछ नया आने वाला है। तो कुछ नया ज़रूर निकल के आया है। एक ऐसी एमपी की सीट जो कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर की जो एक बटी हुई दूरी है उसको जोड़ सकती है। क्या असल में ऐसा कर पाएगी या नहीं कर पाएगी और कश्मीर के लोग उसको किस तरीके से देखते हैं, आज बातचीत करते हैं। सिविल सोसाइटी के मेंबर जो समय मेरे साथ में मौजूद हैं, बातचीत करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं। कश्मीर से ताल्लुकात रखते हैं तो कश्मीर के लोगों की बात आराम से बता सकते हैं। चलिए बातचीत करते हैं। पहले तो आपका दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
सर, किस तरीके से आप समझते हैं इस समय जो डिलिमिटेशन कमीशन की रिपोर्ट आई है?
मेरा कहना है कि ये मुझे लगता है कि ये राइट टाइम पर राइट स्टेप है, क्योंकि अब ये ना ये साइंसी दौर है, तो इस दौर में ऐसा डिलिमिटेशन जो ये जो कमीशन बैठा था, ये किसी गवर्नमेंट का नहीं होता है, ये ऑटोनॉमस बॉडी होती है। ये लोगों के जो बुनियादी हकूक़ है, मसाइल हैं, हल हैं, उनका ये अज़ाला करने के लिए ये डिलिमिटेशन टीम जो काम कर रही है, ये उनकी आवाम के बहबूद के लिए काम कर रहे हैं। मुझे लगता है कि उन्होंने बहुत अच्छा स्टेप लिया और देर से ही सही, क्योंकि हमारी जो पुरानी पॉलिटिकल पार्टियां थी तो उन्होंने अपनी गरज से अपनी कुर्सी जमा कुर्सियों पर जमा जमाए रहने के लिए उन्होंने ये पहले पहले जो कमीशन लगे थे उनमें शायद उन्होंने वन साइडेड इसको लिया था और हमारे जम्मू कश्मीर को दो हिस्सों में बांटा था। लेकिन मुझे लगता है कि जो इन्होंने एक पार्लियामेंट सीट जो जिसको अनंतनाग के साथ राजौरी मेंढर इलाके को उसके साथ मिलाया है, ये बहुत अच्छा स्टेप है और इसमें हमारी दूरियां कम हो सकती हैं और आ, हम आपस में जुड़ सकते हैं। तो मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छा स्टेप है।
एक लोगों को कहीं ना कहीं एक सवाल ये भी था, मैं आपके पास भी आती हूँ, सवाल ये भी था कि इस बार जम्मू के लिए सीट्स बढ़ी हैं, कश्मीर के लिए सीट्स कम हुई हैं और कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा विरोध जो है उसका किया गया। असल में कश्मीर के लोग क्या समझते हैं, क्योंकि वहाँ की सिविल सोसाइटी को आप इस समय रिप्रेजेंट कर रहे हैं, किस तरीके से वो लोग समझते हैं, क्या ये सही हुआ है?
मैडम, हम Jammu and Kashmir civil society के ये चेयरमैन साहब हैं और मैं एग्जीक्यूटिव मेंबर हूँ। आपने हमारा रिएक्शन चाहा है, जम्मू में छः और कश्मीर में एक सीट, ये एक इस कमीशन को देखना चाहिए,
पॉपुलेशन के हिसाब से।
क्योंकि पॉपुलेशन जो होता है वहाँ के हिसाब से एज मसावी जिसको बोलते हैं, इक्वल शेयर में अगर सीट बढ़ जाती है और कश्मीर में तो बढ़ानी चाहिए। इसमें कोई लिमिट नहीं हो, देखना चाहिए, हो सकता है यह सौ के पार भी हो जाए। ये मैं as a civil society member बोल रहा हूँ। इसमें किसी पॉलिटिकल पार्टी का मखसूस एजेंडा न सुना जाए।
आप एक ऑटोनॉमस बॉडी हो, ऑटोनॉमस लोगों की सोच के लिए, लोगों की समझ के लिए, उनकी बेहतरी के लिए, लोगों को खुश रखने के लिए, क्योंकि ये डेमोक्रेटिक स्टेट है, डेमोक्रेटिक सेटअप है हमारे मुल्क में, एक बहुत बहुत बड़ा जमहूरी मुल्क है। तो यहाँ पे लोगों की राय को सुना जाता है जो जमहूरी तौर तरीके होते हैं। तो इसमें अगर अवाम अगर कहीं नाराज़ है तो ये एक बहुत बड़ा इशू है कि अगर जम्मू के आ, के बराबर जम्मू से ज़्यादा कश्मीर की आबादी है, अगर वहाँ आबादी के हिसाब से सीटें और बढ़ जाती हैं तो बढ़ानी चाहिए। तो ओवरऑल मैं हमारा कुंजर का एक सीट उन्होंने बढ़ाया है, नाम चेंज किया है, कुंजर बन गया है, तो मैं कुंजर के अवाम को यहाँ से, क्योंकि मैं उसी इलाके से बिलोंग करता हूँ, तो उनको मैं दिल की गहराई से मुबारकबाद देता हूँ। इस कमीशन का भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। लेकिन आ, किसी की सीट छीन के हमें देना मुझे अच्छा नहीं लगा, क्योंकि संग्रामा सीट उन्होंने ख़त्म कर दी, अब कुंजर को जोड़ दिया उधर। लेकिन उनके उन लोगों का भी आ, जो अगर अगर कुछ नाराज़गियाँ हैं तो उनको भी बातचीत कर करके उनको सुना जाए, उनकी नाराज़गी को दूर किया जाए। और जो हमारे हमारे पंडित लोग हैं और जो सरदार लोग हैं यहाँ के, अगर वो लोग नाराज़ हैं कि उनको आ, किसी तरह का कोई हिस्सादारी इसमें नहीं दिया गया है, तो उनकी बात को भी सुना जाना चाहिए। और एक अच्छा स्टेप है ओवरऑल जो उन्होंने एस टीज़ के लिए जो उनकी देरीना मांग थी, जो उनका बहुत देर से मुतालबा था, उनको जो हक मिला है, तो हमें बहुत अच्छा लगा ये। अब अब लोग कह रहे हैं कि मानो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ जो है, एन सी वाले इसका ऑब्जेक्शन करते हैं, अब हमारे P G P D P वाले सबका सब ये लोग इसके विरोध में है, अपनी पार्टी इसके ख़िलाफ़ है और पीपल्स कॉन्फ्रेंस इसके ख़िलाफ़ है, या जो भी पार्टियाँ इसके ख़िलाफ़ रही हूँ, मुझे नहीं लगता है कि इसमें कुछ बुराई है। हाँ, अगर इतना है, अगर आ, जो आ, सरकार का हमेशा जो होता है, जो भी फैसला लेते हैं उसमें अवाम की राय ली जाती है, लेकिन बाई फोर्स कोई चीज़ नहीं होनी चाहिए। उससे क्या होता है कि उससे लोग में, लोगों के दिलों में नाराज़गियाँ बढ़ जाती है। डेमोक्रेटिक सेटअप में हमेशा लोगों को खुश रखने की बात होती है। हाँ, जहाँ पर देश की सुरक्षा की बात हो, वहाँ पर लोगों को समझाया जाना चाहिए कि जो हम कर रहे हैं कि क्यों कर रहे हैं और किस तरह से कर रहे हैं। ओवरऑल हमें नहीं लगता है कि इसमें ज़्यादा कुछ बुराइयाँ हैं। हाँ, इतना है, अगर जम्मू कश्मीर में और सिटी बढ़ जाती है तो एक फैसला लिया जाना चाहिए कि वहाँ पर भी अगर चार सिटी पाँच सिटी और बढ़ जाती हैं तो अब तो ये जम्मू एंड कश्मीर नहीं रहा, अब ये जम्मू कश्मीर हो गया। अब तो ये जम्मू कश्मीर हो गया, क्योंकि अब अनंतनाग और राजौरी एक हो गए। अब ये जम्मू, अब ये जम्मू, जम्मू में ज़्यादा सिटी और कश्मीर में ज़्यादा सिटी, ये पुराना वाला सुराग ख़त्म हो गया। अब अब ये नहीं देखना चाहिए, अब जहाँ भी जितना अवाम है उनको जितनी ज़रूरत है, अगर सीट की ज़रूरत है तो उन्हें दी जानी चाहिए। तो as a Jammu Kashmir civil society member, ये हमारे चेयरमैन साहब है, हम जम्मू कश्मीर सिविल सोसाइटी इसका बहुत अच्छा वेलकम करते हैं और ये रिक्वेस्ट करते हैं इससे कि सुना जाए लोगों को, उनकी परेशानियों को, उनके दुखों को और उनकी जो अपनी इसमें शकूक है उनको दूर किया जाना चाहिए।
बिल्कुल, मैं दोबारा आपके पास आती हूँ। क्या आपको लगता है कि जो दूरी है, और सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ के एमपीज़ की लगातार ये बात हो रही है कि यहाँ के एमपीज़ जम्मू की आवाज़ को इतना बुलंद नहीं कर पा रहे हैं, क्या आने वाले समय में जो अनंतनाग और रजौरी एक सीट पे एमपी होंगे, क्या लगता है रजौरी का भी वो उतनी जल्दी विकास करवा पाएंगे?
बिल्कुल इसमें हो सकता है, इसमें हो सकता है, क्योंकि अब जो जो भी डेवलपमेंट होगी वो इक्वल शेयर्स में होगी, क्योंकि जो भी हमारा मेंबर वहाँ से बनकर आएगा, जो जिसको मैंडेट मिलेगा, तो वो तो चाहेगा ही, क्योंकि उसको आइंदा के लिए, जो फ्यूचर के लिए उसको लोगों के पास जाना है, तो तभी जा सकता है जब वो इक्वल शेयर देंगे और इक्वल डेवलपमेंट एक हो जाए।
लोगों के पास जाना है।
तो इसीलिए मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छा स्टेप है, ये बहुत अच्छी अच्छा कदम है। और इसके अलावा मेरी गुजारिश है सिविल सोसाइटी की तरफ से, हमारे यहाँ जो ये पंडित बरादरी है और ये जो हमारे सिख कम्युनिटी जो है, इनको इनको भी इसमें कम से कम इनकी रिजर्वेशन रखनी ज़रूरी है। ये बहुत आ, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें अपना कीमती वक्त देकर हमारा हमारी राय जानी और सुनी, तो मैं इसके लिए आपका शुक्रगुजार हूँ।
बात करने का मौका दिया।
बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
तो सिविल सोसाइटी का क्या कहना है ये तो आप समझ गए, पर कहीं ना कहीं एक बात है कि अगर सीट्स बढ़ाई जानी चाहिए थी तो और बढ़नी चाहिए थी। जिस तरह से आपने एसटीज़ को कहीं ना कहीं तवज्जो दी, बाकी भी ऐसे कई समुदाय थे जो लगातार तवज्जो मांग रहे थे कि भैया हमारे लिए भी कुछ सोच लेना, वो कहीं ना कहीं जो सोचा नहीं गया है वो लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। एक सीट जिस तरह से हमने पहले भी कहा कि अब जो एक गैप था जम्मू कश्मीर का कि कहीं ना कहीं जम्मू के लिए कुछ ज़्यादा कम आ गया या ज़्यादा आ गया, कश्मीर के लिए कम ज़्यादा हो गया, अब वो कम होगा क्योंकि जम्मू और कश्मीर के लिए इकट्ठा ही सब कुछ आएगा और ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी चीज़ हो सकती है आने वाले समय में। पर क्या ये चीज़ कि कुछ लोगों को नज़रअंदाज करना सही था? आपको क्या लगता है? ये राय कश्मीर के जो लोग हैं, उनकी जो सिविल सोसाइटी है, उनकी तरफ से थी। आप अपनी राय ज़रूर रख सकते हैं कि आखिरकार आपको ये डिलिमिटेशन कमीशन की रिपोर्ट किस तरीके से लगती है आम जनता के लिए। अपनी राय ज़रूर रखिएगा। बने रहिए जम्मू परिवर्तन के साथ। मुझे और रोहित जी को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।